स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयाँ प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, national association for the blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। प्रेरणा तथा दायित्व की मूरत। जीवन की सफर में हमारी मुलाकात कभी कभी ऐसे लोगों से हो जाती है कि हमें उसमें असामान्यता का एहसास होने लगता है। असामान्य हम ऐसे लोगों को कहते हैं कि जिन्होंने हासिल की हुई उपलब्धियाँ हमें अचरज में डाल देती है। ज्यादातर हम लोग सामने वाले व्यक्ति को मापने के लिए उसकी तुलना अपने आप से करते हैं, नहीं तो हमसे परिचित कोई विशेष क्षमतावान व्यक्ति से करते हैं। लेकिन जब सामने वाले व्यक्ति की क्षमता कई गुना अधिक पाई जाती है, तब हमें दिव्यता के सामने अपने आप से ही नतमस्तक हो जाते हैं। जैसे ही हम ऐसे व्यक्ति के बारे में सोचते हैं, उसे जानने का प्रयास करते हैं और उन्होंने हासिल किए हुए ध्येय सिद्धि को प्राप्त करने के लिए अपनाए पथ का अवलोकन करते हैं, तब जाने अनजाने में हमें अपने अंदर की ऊर्जा प्रवाहित होने का अनुभव होता है, जिसे लोग प्रेरणा कहते हैं। इस प्रेरणा से भारित व्यक्ति अपने अपने क्षेत्र में सफलता प्राप्त कर नई नई ऊंचाइयाँ प्रस्थापित करने में तन, मन, धन से जुट जाता है। ऐसे ही एक श्री Sagar Patil नामक व्यक्ति के बारे में हमें जानना चाहिए। महाराष्ट्र के अलीबाग जिले के नवखार गांव में एक सामान्य आर्थिक स्थिति वाले परिवार में सागर नामक बालक का जन्म हुआ। उस बालक को जन्म से ही मोतियाबिंद होने से दृष्टिदोष था। डॉक्टर ने सलाह दी कि यह बच्चा बड़ा होने पर उसके मोतियाबिंद का ऑपरेशन करना पड़ेगा। इस सलाह के अनुसार दोनों आंखों पर ऑपरेशन कर मोतियाबिंद निकाल दिया तो उसे कुछ हद तक दिखने लगा। बालक तो बालक ही होता है। एक दिन खेल खेल में सागर की आंख पर लकड़ी के किसी चीज का आघात हुआ, जिससे उसके आंखों की रोशनी जाती गई। ग्रामीण इलाके के अर्धशिक्षित परिवार में दृष्टिहीन बालक की पढ़ाई लिखाई होना नामुमकिन है, ऐसी ही धारणा थी। उस समय गांव में पाठशालाओं के गुरुजनों को अच्छा खासा स्थान था। उन्होंने भी सागर की पढ़ाई में दाखिला लेके कुछ हासिल नहीं होगा ऐसे ही सलाह दी और सागर का बचपन घर और उसके अहाते में ही बीतने लगा। दृष्टिहीनता के कारण उसे बहुत सारी चीजें हथियाने से भी मना किया जाने लगा।
मानवीय बालक किसी भी हालत में चुपचाप तो नहीं बैठ सकता, इसलिए हमेशा उसे डांट फटकार पड़ती थी। सागर की मौसी उसके विवाह के मुंबई में पति के घर गई। अपने पति के कुटुंब को आर्थिक सहायता प्राप्त करने के लिए उन्होंने एक निजी कंपनी में काम करना शुरू किया। उसी कंपनी में एक दिन दृष्टिहीन व्यक्तियों का ग्रुप उस कंपनी में किए जाने वाले काम की जानकारी लेने के लिए आया। वे सभी दृष्टिहीन व्यक्ति अपनी अपनी स्कूली परीक्षा प्राप्त करने के उपरांत औद्योगिक प्रशिक्षा केंद्र से प्रशिक्षण प्राप्त किए हुए थे। सागर की मौसी ने उनके साथ बातें कर जानकारी हासिल की कि उन्होंने कौन से स्कूल से स्कूली शिक्षा प्राप्त की और वह कहाँ पर है। जैसे ही मौसी को छुट्टी पर अपने बहन के घर जाने का मौका मिला तो उन्होंने यह सारी घटना उस कुटुंब को बताई। कुटुंबियों ने गांव के प्रतिष्ठित लोगों से और पाठशाला के गुरुजनों से भी विचार विमर्श किया। तब कहीं सागर को वर्ली, मुंबई में स्थित Happy Home School for the Blind में दाखिला लेने का अवसर प्राप्त हुआ। सागर जन्म से बुद्धिमान बालक था, हर चीज के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी प्राप्त करने का प्रयास वह करता ही रहता था। सागर की इसी बुद्धिमत्ता की झलक स्कूल के अध्यापकों को भी जल्द ही मिल गई। उभरे हुए छह बिंदुओं से बनाई गई ब्रेल लिपि अपने स्पर्शज्ञान से पढ़ने का जब प्रथम अवसर सागर को मिला तो वह तीन दिन में ही अंग्रेजी और मराठी वर्णमाला पढ़ने लग गया। अब सागर की पढ़ाई लिखाई सही तरीके से आगे बढ़ने लगी। सागर ने अपनी बारहवीं कक्षा तक की शिक्षा हासिल की। हमेशा वह होशियार विद्यार्थियों की श्रेणी में ही बना रहा। अब सागर में उच्च शिक्षा प्राप्त करने की ललक बढ़ गई और उसने अपना नाम रुइया कॉलेज मुंबई में दाखिल कर लिया। अपने स्कूल से जब सागर छुट्टियों में घर जाता था तो इलेक्ट्रिसिटी पर चलने वाले उपकरण, रेडियो, दरी के कलपुर्जों को हथियाने में उसे बड़ा आनंद आता था। इसके लिए हमेशा उसे डांट भी पड़ती थी, पर जैसे तैसे सागर अपना शौक पूरा करता ही था। घर में नादुरुस्त होकर पड़ी हुई बैटरी उसने शुरू कर बताई। वैसे ही घर में बंद पड़ा हुआ रेडियो भी सागर ने अपने दोस्तों के साथ रेडियो के कलपुर्जों की जानकारी लेना प्रारंभ किया और घर में पड़े बिगड़े हुए रेडियो की तुलना अच्छे रेडियो से कर अपने रेडियो का बिगाड़ ढूंढ निकाला और उसे दुरुस्त करवा दिया। तब से सागर इलेक्ट्रिकल उपकरणों की रिपेयरिंग करने भी सफल रहा। उस समय गांव में एक व्यक्ति ने सौर ऊर्जा पर चलने वाली बैटरी लाई हुई थी जो बंद हो गई थी।
सागर की लगन से उसे भी दुरुस्त कर दिया। तब से सागर की रुचि सौर ऊर्जा पर केंद्रित हो गई। सागर को इलेक्ट्रिसिटी पर चलने वाले उपकरण दुरुस्ती करते समय करंट आने वाली तारों में बिजली प्रवाहित है कि नहीं यह जानने के लिए टेस्टर का इस्तेमाल करना पड़ता था। लेकिन टेस्टर में जलने वाली लाइट तो वह देख ही नहीं सकता था। तब उसने खुद संशोधित कर बीप आवाज निकलने वाला टेस्टर विकसित किया। उसे जब दुरुस्ती के समय बोलने वाले मल्टीमीटर की जरूरत महसूस हुई तब उसने अमेरिका रहने वाले एक रिश्तेदार से वह मल्टीमीटर मंगवा दिया। इन दोनों वस्तुओं ने सागर विद्युत उपकरणों पर स्वतंत्रता से काम करने में सफल हो गया। धीरे धीरे सागर संगणकों से भी परिचित हो गया। उनकी नादुरुस्ती ठीक करने में भी माहिर हो गया। जब सागर रुइया कॉलेज मुंबई पढ़ रहा था, वहां का संगणक केंद्र भी चलाने का मौका सागर को प्राप्त हुआ। वहां उसने हार्डवेयर के बारे में उल्लेखनीय जानकारी हासिल कर ली और वह संगणकों को सुचारू ढंग से कार्यान्वित करने में भी सफल हुआ। एक दिन सागर को इलेक्ट्रिसिटी सुरक्षा और बचाव इस विषय पर आधारित कार्यशाला में जाने का अवसर प्राप्त हुआ। तब एक संगणक द्वारा दृश्य स्वरूप में ध्वनि के साथ कुछ प्रेजेंटेशन किए जाने थे, लेकिन अचानक संगणक में कुछ बिगाड़ की वजह से वह प्रेजेंटेशन अवरुद्ध हो गया। आयोजकों की लाख कोशिशों के बावजूद संगणक काम नहीं कर रहा था। तब सागर आगे आया और उसने कुछ ही मिनटों में संगणक शुरू कर दिया। जब आंख वाले आयोजक यह काम नहीं कर सके, तब एक दृष्टिहीन व्यक्ति कुछ ही मिनटों में संगणक को कार्यान्वित करने में सफल हो गया, तो आयोजक ही हक्के बक्के रह गए। अपने कॉलेज जीवन के दौरान सागर की जान पहचान नेत्रा नामक युवती से हुई। वह सागर की उपलब्धियां से प्रभावशाली थी। धीरे धीरे उनका मेल मिलाप जीवन भर साथ निभाने तक हो गया। सागर ने तो ठान लिया था कि मैं नौकरी नहीं करूंगा, सौर ऊर्जा तथा इलेक्ट्रिक उपकरण विकसित कर उद्योजक बनूंगा। नेत्रा ने भी सागर के इन सभी महत्वपूर्ण जीवन उद्देश्यों में उसका साथ निभाने का प्रण किया। आगे चलकर वे शादी कर पति पत्नी बन गए। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद सागर ने अपना ध्यान सौर ऊर्जा पर केंद्रित कर अपने गांव वाले घर को सौर ऊर्जा केंद्र में तब्दील करने में लगा दिया। उसने फ्रिज, मिक्सर आदि उपकरणों को 12 वोल्ट के ऊपर चलाने के लिए उचित बदल करवा दिए और उसका पूरा घर सौर ऊर्जा से ही रोशन हो गया। अब सागर ने ठान लिया कि सौर ऊर्जा पर आधारित व्यवसाय कर अपने जीवन में यशस्वी उद्योजक बनूंगा। सागर ने अपना उद्योग विकसित करने के लिए मुंबई आने का निर्णय लिया।
बोरीवली में रहने वाले अपने घर में सोलार पैनल्स बिठाकर अपने घर की बिजली की खपत भी कम कर ली है। फ्रिज, वॉशिंग मशीन, मिक्सर जैसे उपकरण सौर ऊर्जा पर चल रहे हैं। सागर ने अलग अलग पंखे, हेडलाइट, दीपमालाएँ, बैटरी आदि उपकरण विकसित कर उत्पादित करने लगा। अपने उत्पादनों के मार्केटिंग की ज़िम्मेदारी भी सागर और नेत्रा ने निभाई। सागर के उद्योगा द्वारा निर्मित accessible tester, accessible pulse, frequency polarity tester तथा सौर ऊर्जा के ऊपर चलने वाले बेरीज बनाने का पेटेंट उन्होंने हासिल किया। सागर ने विकसित किए स्पेयर पार्ट में टाटा पावर, महिंद्रा महिंद्रा, राष्ट्रीय केमिकल्स फर्टिलाइजर्स जैसी प्रतिष्ठित कंपनियों ने भी बहुत रुचि दिखाई। कीडैक कंपनी को लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के विकास में जरूरी सॉफ्टवेयर्स विकसित करने थे, तब उन्होंने सागर को अपनी कंपनी में दो वर्ष कालावधि के लिए सॉफ्टवेयर लीगल एडवाइजर के पद पर नियुक्त कर लिया। सागर ने बोरीवली में आकर अपने उत्पादनों की मार्केटिंग करने के लिए प्रारंभ किया। उन्हें उत्पादन क्षमता बढ़ाने के लिए प्रशिक्षित कारागिरों की भी जरूरत महसूस हुई। तब सागर ने Ideal Innovative Group Education and Development Trust की स्थापना की। अस्मिता पुनर्वास केंद्र जोगेश्वरी, मुंबई में सागर को एक अंध महिला को मिले हुए स्टॉल को सौर ऊर्जा से प्रकाशित करने का प्रस्ताव दिया। वहाँ सिलाई का काम करने वाली महिला शाम और रात को अंधेरे की वजह से वहाँ काम नहीं कर सकती थी और इस वजह से उसकी आमदनी भी कम हो रही थी। सागर ने वह स्टॉल सौर ऊर्जा से रोशन कर दिखाया। तब अस्मिता पुनर्वास केंद्र द्वारा उन्होंने सागर को अपने जोगेश्वरी स्थित पुनर्वास केंद्र में अपने उत्पादने की कार्यशाला शुरू करने की अनुमति दे दी। वहाँ अपंग और गरीब लोगों को उत्पादन उपकरण बनाने का प्रशिक्षण दिया जाने लगा। वहाँ आज तक 45 व्यक्तियों को ट्रेनिंग दिया गया। उसमें से 26 व्यक्तियों को निजी कंपनी में रोजगार हासिल हुआ, पाँच व्यक्तियों ने अपना खुद का उद्योग शुरू किया और बाकी 20 वेजेस के ऊपर काम कर अपने रोजी रोटी कमाने लगे। Sagar Patil जी ने दुनिया के प्रति अपना दायित्व निभाने के लिए Ideal Innovative Group Education and Development नामक विश्वस्त संस्था रजिस्टर करवाई। इस ग्रुप द्वारा वह अपंगों को पढ़ाई करने के लिए मदद, स्वयं रोजगार तथा रोजगार दिलवाने के लिए प्रशिक्षण कार्यशालाएँ चलाता है। आजकल वह अपंगों के लिए खेल कूद प्रतियोगिताएँ भी आयोजित करने लगा है।
वह तो स्वयं अपंगों को तो दिलाता ही है, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक और सोलर उपकरण उत्पादित कर उन्हें उद्योजक बनाने के लिए मार्केटिंग की भी जानकारी दे रहा है। वह यह सपना संजोए हुए है कि दुनिया का हर अपंग स्वयं पूर्ण, स्वावलंबी और सम्मानपूर्वक जीवन जिए। इसी कार्य में उन्होंने अपना जीवन दुनिया को समर्पित कर दिया है। सन 2019 में अनाम प्रेम नामक संस्था दृष्टिहीन व्यक्तियों को उद्योजक तथा मार्केटिंग क्षेत्र में काम करने के लिए प्रेरित करना चाहते थे। तब उन्हें सागर जैसा यशस्वी प्रवक्ता मिल गया। उन्होंने दादर में आयोजित इस कार्यक्रम में सागर और उसकी पत्नी नेत्रा को स्मृति चिन्ह से गौरवान्वित किया। Vision Insight Foundation डोंबिवली द्वारा लुई ब्रेल पुण्यतिथि के अवसर पर 2020 में वंदे मातरम कॉलेज डोंबिवली में आयोजित कार्यक्रम में सागर को V dot I dot F Shrimati Pushpa Sitaram Patil achievers award 2020 doctor Rajkumar Kolhe द्वारा स्मृतिचिन्ह देकर सम्मानित किया गया। अंजन मंडल मुंबई द्वारा उनकी संस्था की स्थापना के उपलक्ष्य में दादर मुंबई में 19 अक्टूबर 2019 को आयोजित कार्यक्रम में डॉक्टर राजेंद्र व्यास अवार्ड से सागर को सम्मानित किया गया। सागर ने अपने जीवन में दृष्टिहीन होने के बावजूद अपनी मर्यादाओं का ध्यान रखते हुए अपनी विलक्षण बुद्धिमत्ता के बल पर अपने शक्तिस्थानों को पहचान कर अपना सारा ध्यान सौर ऊर्जा तथा इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों को विकसित कर उनके मार्केटिंग के क्षेत्र में जो महान उपलब्धि हासिल की वह सचमुच सराहनीय है। उसकी लगन, मेहनत, जुझारू वृत्ति और आत्मविश्वास के बल पर अपने जीवन में सफल उद्योजक होने का लक्ष्य प्राप्त कर दृष्टिहीनों को स्वयं रोजगार से उद्योजक बनने की नई राह दिखाई है। आगे चलकर सागर का यही उदाहरण सब दृष्टिहीनों के लिए प्रेरणा तथा दायित्व की मूर्त सिद्ध होगा। हेमंत ज पाटिल, जिन्हें अपने आप पर भरोसा होता है, वह जिस भी मंजिल पर पहुंचने का निश्चय कर ले वह अपने ध्येय प्राप्ति में सफल हो ही जाता है। जमाना उसके सफलता की राह में कितने भी रोड़े बिछा दे, हर मुश्किल से वह अपने ध्येय प्राप्ति तक आगे बढ़ने का रास्ता ढूंढ ही लेता है। रोक सके न राह हमारी दुनिया की दीवार, सफल होके ही रहेगा ये हमारा हिम्मत वाला और बलशाली यार। कोरोना की महामारी के दौरान सागर के व्यवसाय को जो बड़ा सेट क मिला उससे उभरने में सागर को कुछ समय तो लगा, मुश्किलें भी आई, लेकिन कोई भी नौकरी न करते हुए उसने सफल व्यवसायी बनने का जो प्रण किया था उस सपने को सजाने संवारने और विकसित करने में सागर अपनी पूरी ताकत के साथ जुटा ही रहा और अल्पावधि में ही वह फिर नई ऊंचाइयां प्राप्त करते हुए अपने व्यवसाय में स्थिरता के साथ स्थापित हो गया। जैसे सागर की गहराई और क्षमता आज तक कोई नाप नहीं सका।
वैसे ही हमारे इस सागर की क्षमता, लगन, मेहनत और आत्मबल को नापना नामुमकिन है। सागर कहता है, स्वतंत्र व्यवसायी बनने में जो सुख और आनंद मिलता है, उसकी तुलना कभी भी नौकरी करने वाले व्यक्ति को कभी नहीं मिल पाएगी। अपने व्यवसाय में स्थिर और स्थापित होने के लिए अपनी मार्केटिंग क्षमता और यशस्वी सेल्समैनशिप की क्वालिटीज व्यवसाय के अंदर ठूस ठूस कर भरी होनी चाहिए। समय समय पर उसका उपयोग कर वह अपने उत्पाद लोगों को बेचने में सफल होना चाहिए। आजकल अपने देश के दिव्यांगों में इसी क्वालिटीज की कमी है। वे जीवन में स्थिर स्थापित होने के लिए कोई भी खतरा उठाना नहीं चाहते, इसीलिए सरकारी नौकरी करने में ही अपने आप को धन्य समझते हैं। ना ही उनको प्राइवेट नौकरी करनी है, ना ही सेल्समैनशिप या मार्केटिंग एक्सपर्ट। सरकार द्वारा मिलने वाली रिजर्वेशन पॉलिसी के तहत ही अपने देश का हर दिव्यांग नौकरी पाना चाहता है, नहीं तो कोई छोटी मोटी आर्थिक सहायता जिससे वह अपना जीवन यापन मुश्किलता के साथ कर पाए या बिना कुछ किए हर माह अल्प आर्थिक सहायता पाकर ही खुश हो जाए। इस मानसिकता के साथ पले जा रहे हमारे देश के अल्प संतुष्ट दिव्यांगों में सागर एक हीरा है। हम आशा रखते हैं कि आने वाले युगों में सागर जैसे कई सारे अनमोल हीरे सागर के इस जीवन कहानी से प्रेरणा प्राप्त कर दिव्यांग पुनर्वसन के क्षेत्र में अपनी रोशनी बिखेर कर नए नए ऊंचे आयाम स्थापित कर दे। सागर की इस उपलब्धि पर जितना भी कहा जाए उतना कम ही होगा। सागर सागर है, जिस तरह समुद्र ने इस पृथ्वी के दो तिहाई हिस्से पर अपना राज स्थापित किया है, यही अपेक्षा हम हमारे इस नौजवान सागर से रखते हुए उन्हें अपने भविष्य की सफल राह के लिए कई सारी शुभकामनाएं देते हुए कहते हैं, मेहनत ही हमारा जीवन, मेहनत ही हमारा नारा, मेहनत से जगमगा लो अपनी तकदीर का सितारा। मंजिलें उन्हीं को मिलती है जिनके पंखों में जान होती है। पंखों से क्या होता है यारो, हौसलों से उड़ान होती है। Buck up Sagar, keep it up. Hemant ज पाटिल, मानद सचिव, नेशनल एसोसिएशन।